अगले खबर आरी गॉलियर से जहां एक अनुखमामला सामने आया है दो सगे भाई एक सौक में नौकर थे और इसी दुकान में वे धीरे धीरे सेथ रगाते रहें तीन महीने पहले व्यापारी ने संदे होने पर उन्हें काम से निकाल लिया लेकिन साथी नौकर पहले ही गोदाम की डुप्लिकेट चावी बरबाद चुके थे इसके बाद वे हर दिन 10 से 15,000 रुपै का पेंट वा हार्डवेर का सामान गोदाम से छोडी करने लगी व्यापारी परिसान था जब उसने गोदाम में लगी CCTV खंगाले तो उसके पुराने नौकरों के फुटेज मिले इसके बाद व्यापारी ने एक सब्ता पहले हजीरा पुलिस को सिकायत की लेकिन पुलिस ने मामला दर्ज नहीं किया 20-25 चकर काटने के बाद भी पुलिस जब मामला दर्ज नहीं कर रही तो चैमबर ओफ कॉमर्स के पदाधिकारी ने SSP गौालियर से बात की इसके बाद सुक्रवार को मामला दर्ज किया गया और दोनों आरोपियों को गिरफतार किया गया है 4-3 महीने में 4 लग से जादा का माल चोरी कर चुके हैं सहर के हजीरा इस्थित नियो कॉलोनी नमबर 2 निवासी संजय सोनी वेवसाई हैं उनकी स्टेट बैंक तिराहा पर संजय प्लाइबुड एंड हार्डवियर नाम से सौप है जबकि गोदाम इंडिस्ट्रियल एरिया में तलवार का बाड़ा में हैं उनकी सौप पर दो सबे भाई मनीज परिहार और रोहित परिहार काम करते थी दोनों ने करीब एक साथ तक दुकान पर काम किया इस दोरान दुकान से हर दिम कुछ न कुछ सामान गायब हो जाता था उनकी गत्विधिया संदिग दिलंगी तो व्यापारी संजयसोनी ने तीन महीने पहले उन्हें काम से निकाल दिया है पर दोनों लड़के काफ ही सातिव थे उन्होंने जाने से पहले गोदाम की चावी की डुप्लिकेट चावी बनवा ली थी व्यापाली को लगा कि मनीज और रोहित को नौगनी से हटाने के बाद हालात सुधरेंगे लेकिन हालात और ज्यादा बिगड़ गए अब गोदाम से धीरे धीरे माल कम होने लगा दीपावली का मौका था इसने गोदाम में पिना हिसाब के माल भरा हुआ था अभी साथ से आठ दिन पहले व्यापाली ने पेट की दो बार टी गोदाम पर रखवाई थी जब अगने दी पहुचे तो दो बार टी गायब थी इसके बाद यकीन हो गया कि कोई गोदाम में हाथ मार रहा है जब व्यापाली संजे सुनी ने गोदाम में रगी सीसी टीवी कैमरे की फूटेज चेक की तो उसमें दो से तीन दिल की फूटेज में मनीज और रोहित गोदाम से समान चोरी करते हुए दिख रहे हैं इसके बाद व्यापाली ने मामले की सिकायथ हजीरा थाने में की है साथी सीसी टीवी फूटेज भी सौप दिये हैं इसके बाद भी पुलिस ने मामला तर्ज नहीं किया व्यापाली ने जब व्यापाली की संस्था चेम्बर आपॉप कॉमर्स से मदद मागी जूरी तो पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपयों को हिरासत में लिया है। CSP रभी भदौरिया का कहना है कि व्यापारि कि यहां चोरी के भाद मिले cctv mutedage के आधार पर चोरीे का मामला दरज कर लिया है। सदिली आरुप्यों को हिरासत में देली आ गया है। इस घटना में फाई आर की गई और आज दो आरोपी उसमें राउंड अप किये गई इसे पुस्ताच की जा रही है।